हाँ पिजैसे कि जिवा में की तरह से आप लोग को सेल बता दिया था अब उसके बाएस से वो लास्ट टाइम मैंने बताया था इस पी नहीं का मतलब जो भी रिवॉर्ड का प्रोग्राम तब बताया था उसके बाद मेरा फोन चला गया था पूरा सर्वी सेंटर में डाल दिय तो वहां पर मुझे पांच छे दिन का गया पर ना ही वीडियो ना ही पोस्ट अगरा कुछ नहीं अपडेट कर रहा था उस टाइम पर लेकिन यह है कि मैंने लास्ट टेम आपको जीवा में का लूट बता दिया था तो यहां पर आज 17 तारी का आने वाला है आब आज 16 यह 17 आने वाला आज रात को 17 हो जाएगा तो उसके बाद यहां पर एक ट्रीक है अब देखो सेल चालो तो आपको पता है कि सेल चालो तर जो जो पचास आट रुपे जो भी कोईंस आपको मिले होंगे पैंडिंग में आप यहां पर जो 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 नॉर्मल प्राइस वाले जो कम परलब बढ़ जाए ऑटोमेडिकली सिंपल सा बात यह रेट बढ़े रहेंगे आपको पैसा भरना ही पड़ेगा तो कम प्राइस वाले प्रोड़क्ट था अब यहां पर जो भी जेड़ कोईंस के वैलेडिटी जो थी वो सम्तिंग थी 17 तारिक तक कुछ 12 से 17 तो 11 17 तारिक के बीच में रहेगा उससे ज्यादा यह नहीं था पहले बता देरों से जादा यह गैरेंटी नहीं है कि रहने वाला एक नहीं तो यहां पर एक ट्रिक है जिससे आप यह जेड़ कोईंस की वैलेडिटी आप बढ़ा सकते हो सिंपल सा ट्रीक तो यहां पर जैसे कि आप कोई से इनके पास तो उसमें जाब देखो एक सो नौ कोई नहीं अपलाए किया है दोनों प्रोड़क्ट मतलब यह जो दोनों प्रोड़क्ट चोटा भी हमका यह और यह मतलब पूरा सेट के साथ तर जो भी जीरो रुपेस आप एक सो नहीं रुपे तो आपको डारिक खैल भी था उसे फ fiance अब यहां पहें पे इनका मुझे यह भी आ बरक्ति इन का डिलेवर भी आब अन्युकर है यह उन्हों नहीं मुझे ट्रिक भी बता था मुझे यह में कुछ नहीं पता था तो यहां पर मैं आ जाकूं फिर से यहां पे बता दू यहां परिक मेंका इक तो यहां पर जैसे कि वैलेडिटी अगर आप देखो कि इनका भी अभी इनका वैलेडिटी जो भी रिफंड होगा एक जैड कोई उसका हो चुगा दो हजार तेस मतलब एक साल वैलेडिटी बढ़िया तो इसका यह ट्रिक आपको एपला करना ओडर करना दैन कैंसल करना कैंसल करना रिफंड कुछ टाइम में आजागा ट्वंडिफोर हावर फॉड़ी एड हावर फे अंदर और वह आपको जो भी रिफंडेबल एमांट होगा आपको जो भी जैड कोई मिलेगा एक साल तक वेलेड रहेगा तो इंदे को सतरह थारी किया आज आज कूप हो सकता है एक् ट्रिक सब लोग यूज करो और हंड्रेड परसेन वार्किंग है तो फड़ा फड़ जागे लूट लेना